नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं राधिका। बॉलीवुड की खूबसूरत एक्ट्रेस यामी गौतम ने Uri the surgical strike film के डायरेक्टर आदित्य धर से गुपचुप सात फेरे ले लिए हैं। इसकी जानकारी खुद एक्ट्रेस ने सोशल मीडिया पर शादी की तस्वीर शेयर करके दी है। यामी की वेडिंग सेरेमनी की तस्वीरें अचानक सामने आई, जिसकी वजह से फैंस हैरान रह गए। तस्वीर देखकर दोस्तों ने कहा, परफेक्ट सर्जिकल। हालांकि सोशल मीडिया पर इस जोड़े को खूब आशीर्वाद मिल रहा है। फैंस और स्टार्स उन्हें नए जीवन की ढेर सारी बधाई दे रहे हैं। इस बीच यामी और आदित्य की शादी की इनसाइड Photos भी इंटरनेट पर तेजी से वायरल हो रही हैं। इस तस्वीर को शेयर करते हुए यामी ने लिखा, तुम्हारी रोशनी में मुझे प्यार करना आया। एक्ट्रेस ने आगे लिखा, अपने समस्त परिवार के आशीर्वाद से आज हमने शादी की है। ये बहुत ही छोटा सा फंक्शन था, बहुत ही निजी लोग होने के नाते हमने इस खुशी के अवसर को अपने परिवार के साथ मनाया। बता दें कि कपल एक दूसरे को फिल्म उरी के समय से जानता है। कयास लगाए जा रहे हैं दोनों की लव स्टोरी इस फिल्म के सेट से ही शुरू हुई। हालांकि इस कपल ने सालों तक अपनी लव स्टोरी को दुनिया से छुपा कर रखा। बात करें आदित्य धर की, तो उन्होंने विकी कौशल के साथ उरी बनाई थी, जिसने सारे रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। उरी के बाद आदित्य धर और विकी कौशल the immortal Ashwatthama पर काम कर रहे हैं, जो कि एक सुपर हीरो फिल्म है। इस फिल्म को आदित्य धर बड़े लेवल पर शूट करेंगे। कोरोना की वजह से इस फिल्म की शूटिंग रुकी हुई है। जैसे ही कोरोना काल खत्म हो जाएगा, आदित्य धर विकी कौशल के साथ इसकी शूटिंग फिर से शुरू करेंगे। आदित्य का जन्म 12 मार्च 1983 को दिल्ली में हुआ था। वो एक लेखक, लिरिक्स राइटर और निर्देशक हैं। आदित्य ने एक इंटरव्यू में बताया था कि 2006 में वो मुंबई आए थे और असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर करियर की शुरुआत की थी। आदित्य ने फिल्म काबुल एक्सप्रेस, हाले दिल, 123 और डैडी कूल के लिए लिरिक्स लिखे हैं। वहीं उन्होंने फिल्म आक्रोश और तेज में डायलॉग राइटर का काम भी किया है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।